दोस्तों, मैं हूं Ayush Mehta and welcome to my YouTube channel Travel with Ayush Mehta. So आज का जो वीडियो होगा वो माल्टा के ऊपर होगा, स्टडी इन माल्टा के ऊपर। बट उससे पहले एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि आज का वीडियो जो है वो पेड प्रमोशन है, यानी कि कोलैबोरेशन जो होता है उस पर है। तो आज जो हम प्रमोट कर रहे हैं वो ऐप का नाम है, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक पड़ी हुई है, बिग कैश। और उसमें आप काफ़ी पैसे कमा सकते हो, अर्निंग करने के काफ़ी सारे रास्ते हैं। फैंटेसी लीग खेल के भी पैसे कमा सकते हो आप, और आप सबसे बढ़िया चीज़ है उसमें गेम्स खेल के, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट खेल के भी पैसे कमा सकते हो। तो बिग कैश ऐप की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करो एंड आप डाउनलोड कर सकते हो। एंड आपको 20 रुपीज़ से लेके 50 रुपीज़ के बीच का कैशबैक आपको मिलेगा, कूपन मिलेगा, जिसमें आप फ्री में गेम खेल सकते हो एंड अर्निंग कर सकते हो। मैंने भी कल 20 रुपीज़ एंड 60 रुपीज़ की अर्निंग करी, उसका स्क्रीनशॉट आपको यहाँ दिख जाएगा। और जो मैं गेम के बारे में बता रहा हूँ उसका जो आपको एक इंटरफेस है वो भी आपको पूरा यहाँ पे दिख रहा होगा, जो मैं आपको बताता आया हूँ, यहाँ पूरा आपको शो हो रहा होगा। तो बिग कैश काफ़ी अच्छा ऐप है, तो उनके तरफ से ये पेड प्रमोशन था, इसीलिए आपको मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी। एंड ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, आप यूज़ कर सकते हो। तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, प्ले स्टोर में आपको नहीं मिलेगा, तो आप क्लिक करो, अर्निंग कर सकते हो। एंड इसमें आप 20 रुपीज़ 40 रुपीज़ क्रिकेट खेल के एंड पूल खेल के, पोकर खेल के, काफ़ी सारे गेम्स हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। तो अब हम बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में, जो है study in Malta Schengen country के बारे में बात हो रही है। तो स्टडी इन माल्टा भी डील कर रहे हैं ऑलमोस्ट नेक्स्ट इनटेक के लिए, जो कि ऑलमोस्ट जैन होगा, ठीक है। तो अगर जैन में अगर हो गया कवर इधर बीच तो अच्छी बात है, अदरवाइज फिर नेक्स्ट इनटेक के लिए ही डील करेंगे। उसके बाद ऑलमोस्ट आप मान के चलो कि सितंबर इनटेक ही ओपन होगा। तो अभी कैपिटल वैलेटा है, आपको पता है माल्टा की शेंगेन कंट्री यूरोप में आती है। और कॉलेज की फ़ीस सारा चीज़ें मैं इसमें आपको क्लियर करूंगा, यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत शो होगा और बाकी मैंने ग्रुप में डाल दी पूरी इसकी इन्फॉर्मेशन फुल। आप मुझे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो तो मुझे कॉल या मैसेज कर देना, मैं आपको समझा दूंगा। देखिए, कॉलेज की फ़ीस बैचलर एंड मास्टर दोनों अवेलेबल है। 1 ईयर की फ़ीस इसमें इंक्लूडेड होती है, बाकी नेक्स्ट ईयर आपको हर बार देनी होती है, ये आपको पता है। और आपको 1 मंथ का एकोमोडेशन इस जो फीस रहेगी, जो हमारा पैकेज है, इसमें आपको मिल रहा है। और आपको 26 कंट्री घूमने का परमिशन मिल रहा है, सबसे बड़ी चीज़ ये, ट्रेवल टू 26 शेंगेन कंट्रीज़। और आपको इंश्योरेंस वगैरह मिल रहा है, मेडिकल सारा चीज़ें, फ्लाइट टिकट भी इसमें इंक्लूडेड है, आपका मेडिकल इंक्लूडेड है। एज 18 से लेकर 39 होना चाहिए अगर आप study visa, student visa Malta के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो। 1 से 2 मंथ ओल्ड फंड रिक्वायर्ड है, 1 से 2 महीना का पुराना फंड्स होंगे अकाउंट में तो चल जाएगा। और उसके बाद no interview, only submission, in case embassy wants then 4 to 5 minutes interview possible. पहली चीज़ तो ये बता दूँ, इंटरव्यू इसमें नहीं है, बट मैं बता दूँ इंटरव्यू होता है ज़्यादातर एम्बेसी या कॉलेज चाहता है तो स्काइप पे या एम्बेसी अगर बुलाएगी तो इंटरव्यू ले सकती है, बट आप प्रिपेयर कर सकते हो। हम भी, हमारी जो टीम है वो आपको प्रिपेयर पूरे तरीके से करा देगी, तो उसमें कोई रिस्क वाली या डर वाली बात नहीं है। रिजेक्शन होता है तो फिर आपको पता है कि एम्बेसी बायोमेट्रिक की फ़ीस, इनविटेशन लेटर की फ़ीस ऑलमोस्ट आपकी वेस्ट होती होती है। आप किसी भी कंट्री में अप्लाई करो, ऑलमोस्ट आपकी वो वेस्ट हो जाती है। तो आप कैलकुलेट कर सकते हो कि कुछ पैसे ऑलमोस्ट वेस्ट हो जाते हैं। अब वो डिपेंड करता है, लाइक एम्बेसी फीस, बायोमेट्रिक हो गई, कंसल्टेंसी मिला के आपका ऑलमोस्ट 30-40 थाउजेंड तक आपका वेस्ट हो सकता है। स्टडी वीज़ा कहीं का भी अप्लाई करो जहाँ रिजेक्शन है। और फंड्स रिक्वायर्ड है 10 लाख, पहली चीज़ तो ये है 10 लाख फंड्स अगर आपके अकाउंट में 9 से 10 लाख अगर है तभी आप अप्लाई करो, तभी आपकी स्ट्रॉन्ग रहेगी फाइल, तो चांसेस ज़्यादा है। अदरवाइज आप मान के चलो कि 100 लोग अगर अप्लाई कर रहे हैं स्टडी वीज़ा तो 70, 80, मतलब 80 लोग तक को तो माल्टा देता है। ऐसा नहीं है कि रिजेक्शन बहुत देता है, ऐसा नहीं है। तो ट्राई कर सकते हो अगर प्रोफाइल आपकी अच्छी है, गैप थोड़ा बहुत है, तो माल्टा आपके लिए बेस्ट डेस्टिनेशन है। और आप वहाँ पे 5 ईयर बाद पीआर ले लोगे एंड 7 टू 8 ईयर्स के अंदर पासपोर्ट हाथ में आ जाता है। मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ 7 टू 8 ईयर। विद और विदाउट IELTS दोनों हैं, ये आप पे डिपेंड। अगर आपने पीटी या IELTS कुछ कर रखी है तो आपके लिए बेनिफिट ज़्यादा है, आपको प्रेफरेंस ज़्यादा मिलेगी। स्ट्रॉन्ग बैंक स्टेटमेंट नीडेड, पहली चीज़ मैंने बता दिया, 9 से 10 लाख अकाउंट में हो तभी अप्लाई करें। 5-6 लाख वाले बिल्कुल ना करें क्योंकि उनका रिजेक्शन आने के ज़्यादा चांसेस हैं। और लेस रिजेक्शन रेट है माल्टा में, पहली चीज़ ये स्टडी वीज़ा को ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है, तो इसीलिए माल्टा में रिजेक्शन रेट पोलैंड के मुताबिक काफ़ी ज़्यादा कम है। पोलैंड में रिजेक्शन रेट ज़्यादा है, या वर्क परमिट का ले लो, या स्टडी वीज़ा का ले लो, या टूरिस्ट वीज़ा का ले लो, पोलैंड रिजेक्शन रेट ज़्यादा है, उसका रिजेक्शन ज़्यादा देता है। और 12th pass is mandatory, not failed, ठीक है, 12th आपका कंप्लीट हो तभी आप बैचलर मास्टर के बाद बैचलर के लिए कर सकते हो अप्लाई। एंड कम से कम आपके पास होना चाहिए आप, और कम से कम आपकी 55 से ऊपर परसेंटेज हो 12th में। एंड बैचलर के लिए बात कर रहा हूँ, अगर आप मास्टर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके 60% एटलीस्ट मार्क्स होने चाहिए बैचलर में। तो ये आपको मैंने पूरा बता दिया। पार्ट टाइम जॉब लीगल है, इलीगल नहीं है। शेंगेन कंट्री में 20 घंटे हफ्ते का मिलता है, 20 आवर्स पर वीक। तो आप फुल टाइम भी कुछ लोग करते हैं, ये एक इलीगल है। या फिर आप कैसा समझ लो कि जैसे कि 20 आवर्स आपको मिलता है काम, तो आपको उसकी पेमेंट अकाउंट में होती है। बाकी जो पैसे होते हैं जो आप काम करोगे, जैसे लीगल या फिर कैशलेस, आपको कैश पेमेंट मिलती है, तो वो एक तरीका है, तो आदमी कमा लेता है, अपने अच्छी अर्निंग कर लेता है। बट हम देखिए लीगल सपोर्ट नहीं करते। ये आपको मैंने आइडिया बता दिया कि ऐसा होता है वहाँ पे, आप खुद जाओगे तो खुद देखोगे वहाँ के इन्वायरमेंट में। तो सैलरी 500 से 900 यूरो, मतलब अगर आप पार्ट टाइम करोगे तो 500 यूरो तो कमा लोगे, ये तो गारंटी है, ठीक। अपना living expenses, cost, food, accommodation, ये सब चीज़ें, ट्रांसपोर्टेशन आप निकाल लोगे। और फीस नहीं निकाल पाओगे, जो कि बात सच्चाई है। फीस एक ही शर्त पे निकलती है, अगर आप ज़्यादा काम करते हो, 20 घंटे से ऊपर 40 घंटे 35 घंटे काम कर रहे हो, कैश पेमेंट आपको मिल रही है, कुछ सेटिंग आपकी है, तो आप 1000 यूरो तक बना लोगे आराम से स्टडी वीज़ा पर। तो 1000 यूरो बन जाएगी तो आपकी फिर ऑलमोस्ट आपकी फ़ीस भी निकल आएगी, कम से कम 70% तक आपकी फ़ीस निकल आती है और आपका रहना खाना फ्री हो जाता है। एंड PSW भी आपको मिलेगा, सबसे अच्छी बात यह है, ऑलमोस्ट 3 इयर्स के बैचलर वालों को 2 इयर्स का PSW मिलेगा एंड 2 इयर्स के मास्टर वालों को भी PSW आगे मिलेगा।
और आफ्टर कंप्लीटिंग स्टडी आपको मैंने बता दिया PSW हो गया, TRC work permit के भी बहुत हाई चांसेस रहते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप शेंगेन में कहीं भी वर्क परमिट अप्लाई कर सकते हो। PSW जैसे कि अभी एक हैं, उन्होंने लिथुनिया में कंप्लीट किया था 2019 में, तो उन्होंने PSW complete, मतलब उनका स्टडी कंप्लीट हुई तो उनका पोस्ट स्टडी वर्क परमिट जो था उन्होंने लिथुनिया में नहीं लिया। लिथुनिया में वर्क परमिट उन्होंने जॉब ही नहीं फाइंड की, उन्होंने जॉब फाइंड की आपका Switzerland, Luxembourg, Norway, Germany side, तो उनको फिर लग्जमबर्ग में ऑलमोस्ट जॉब मिल गई थी, तो वो वहाँ कर रहे थे। तो ऐसा मैं कह रहा हूँ कि आप कहीं भी PSW के लिए फाइंड कर सकते हो, कहीं भी आप जॉब फाइंड कर सकते हो पूरे 26-28 कंट्रीज़ में। तो ये एक चीज़ अच्छी है। एंड प्रोसेसिंग टाइम आप 3 से 4 महीने का अपने माइंड में रख लो, 3 to 4 months, 4 months आप एक्सपेक्ट कर लो कि लग जाएंगे। और बाकी इनविटेशन लेटर आपका आ जाता है, then आपका वीज़ा प्रोसेस सारा पूरा एवरीथिंग 4 मंथ्स आप माइंड में मान के चलो। All fees after visa, no advance, सबसे बड़ी बात ये है। तो स्टडी वीज़ा में आपकी इससे पेमेंट कुछ भी नहीं लगेगा। फीस की बात करूँ तो 7500 यूरो का ये पूरा पैकेज है, 7500 यूरोस यानी 7500 यूरोस, जो कि ऑलमोस्ट 6,60,000, 6,50,000 के आसपास, 6.5 लाख के आसपास का ये पैकेज है। एक साल का फ़्लाइट टिकट, 1 मंथ का एकोमोडेशन, TRC के आगे चांसेस, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़, इसमें सब कुछ इंक्लूडेड है, ऐसा कुछ भी नहीं है जो इंक्लूडेड नहीं है। अब बात करते हैं कॉलेजेस कौन से हैं माल्टा में जो अभी यूनिवर्सिटीज़ डील कर रहे हैं वो आपके ग्लोबल कॉलेज है, ठीक है। उसके बाद है Middlesex University Malta, London School of Commerce Valletta Malta, ये वैलेटा में है, एंड सेंट एडवर्ड्स कॉलेज है, ग्लोबल कॉलेज है, माल्टा कॉलेज ऑफ आर्ट्स है, यूनिवर्सिटी ऑफ माल्टा है। तो ये सब जो मैंने बताई है, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं। तो ये हैं जिनमें कुछ टाई अप्स हैं, कुछ पब्लिक यूनिवर्सिटी हैं, कुछ आपका प्राइवेट भी है कॉलेजेस हैं, कोई इंस्टीट्यूट नहीं है, सब अच्छी यूनिवर्सिटी एंड अच्छे कॉलेजेस ही हैं। तो फीस पे जो आपकी बताइए, इसी फीस के अंदर आपको जो कोर्स आप बताओगे, लाइक आप जाते हो IT में, हॉस्पिटैलिटी में, किसी और सप्लाई चेन में, अदर कुछ भी, तो आप नॉर्मल बैचलर के लिए भी जाते हो आर्ट्स में, तो कुछ भी, या BSc के लिए जाते हो, तो ये सब चीज़ों में आपको कोर्स हर तरह के अवेलेबल हैं यहाँ पे। और इंग्लिश प्रोग्राम है, सबसे बड़ी चीज़ ये है, कोई अदर लैंग्वेज आपको नहीं सीखनी। माल्टा की जो मेन लैंग्वेज है वो माल्टीज़ है, बट वहाँ पे मोस्टली पीपल वहाँ पे इंग्लिश ही बोलते हैं, तो इसीलिए माल्टा को इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री बोला जाता है। तो इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है तो आपको प्रेफरेंस मिलेगा कि आप इंग्लिश में वहाँ पे प्रोग्राम कुछ भी कर सकते हो। आपके जो कोर्सेस रहेंगे, आपकी सारे जो प्रोग्राम रहेंगे, डिग्री रहेंगी, सब इंग्लिश में रहेगी। आपके जॉब्स में आपको कम्युनिकेट करने में काफ़ी ईजी रहेगा माल्टा के अंदर। और माल्टा में जब वर्क परमिट मिलता है तो 1200-1500 यूरो कोई बड़ी बात नहीं, वहाँ पे 1000 से लेके 1500 यूरो एवरेज सैलरी है। 1000 यूरो तो एक नॉर्मल इंसान कमाता ही है। तो माल्टा में आप वर्क परमिट जब आगे लोगे फ्यूचर में, तो आपको ये है कि एकोमोडेशन वगैरह हेल्प हो जाती है, फूड खुद का होता है, और 1 लाख रुपए तक महीने का इंसान कमा लेता है। 12 लाख का पैकेज उसको मिलता ही मिलता है। 12 लाख के पैकेज से स्टार्टिंग होती है जब आपका स्टडी कंप्लीट होगा।
तो 12 लाख का पैकेज से लेके फिर आगे आप 24, 30 लाख, 35 लाख और तो ऊपर तक कमा सकते हो। या आप पे डिपेंडेंट डिलीवरी की जॉब्स आपको मिल सकती हैं, जो आप इंडिया से ट्राई करते हो वहाँ से ट्राई कर पाओगे, कोई फ्रॉड नहीं, खुद जाके कंपनी में अपना अप्लाई करोगे, इंटरव्यू दोगे, अपना सीवी दोगे, तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं जैसा कि मैंने बोला आफ्टर स्टडी। ठीक, तो स्टडी के दौरान आप पार्ट टाइम करो, चीज़ें समझो और आप लीगल रहोगे, इलीगल नहीं रहोगे, पीआर के लिए एलिजिबल हो जाओ, टीआरसी के लिए हो जाओ, तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है। शेंगेन घूमो, सर्वे करो कि माल्टा से भी बेटर बेटर कंट्रीज़ हैं कि आपको वो अच्छी लग रही हैं, तो ये सब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। और वहाँ से ट्रेन चलती है, लाइक आपका बस जाती है, ट्रेन्स जाती हैं, तो 1 यूरो 2 यूरो की टिकट होती है। आप फ्रांस जा सकते हो, फ्रांस से स्पेन का बॉर्डर क्रॉस होते हुए पुर्तगाल में आप जाके पेपर अप्लाई कर सकते हो, पेपर अप्लाई कर सकते हो पुर्तगाल में। 1 या 2 यूरो खर्चा आता है बस का, जो आपको फ्रांस से सीधा पुर्तगाल पहुंचा देती है, स्पेन का बॉर्डर क्रॉस होते हुए, रुकता नहीं कोई इमिग्रेशन, कुछ नहीं कोई रोकता, यहाँ तक कि RT-PCR Covid test भी नहीं हो रहा। तो वहाँ जाके आप लीगल एंट्री करवा के 15-20 यूरो पर डे के हिसाब से कुछ लीगल एंट्री करके अपना टैक्स भरना शुरू कर दोगे, तो एक साल 12 महीने मतलब या 14 महीने में आपको पुर्तगाल के पेपर TRC मिल जाती है, अगर आप पर मंथ टैक्स भरते हो, जो कि टैक्स 150 150 यूरो से लेकर 200 यूरो के बीच पर मंथ होता है, जो कि इंडिया का 12,000 से लेकर 15,000 के बीच में रहता है। तो 12 से 15,000 आपको महीने का टैक्स देना होता है। वो अर्निंग नहीं करनी होती कुछ भी, आप अर्निंग कहीं भी करो, काम करो, बट वो टैक्स भरते रहोगे तो आपके पेपर TRC ready हो जाता है। तो बहुत सारे ऑप्शन है शेंगेन में, कोई भी कमी नहीं है, आप बैक वापस नहीं आओगे। वहाँ पे बहुत अपॉर्चुनिटीज़ है, बहुत इंडियंस, पाकिस्तानी, नेपाली, बांग्लादेशी, श्रीलंकन, बहुत लोग हैं, तो उनसे बहुत हेल्प हो जाती है। तो बहुत पहले से रह रहे हैं, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि 7500 का ये हमारा यूरो है का पैकेज है, 7,575, जिसको बोलते हैं इंडियन रुपीज़ में 6.5 लाख आप पकड़ लो कि ये आफ्टर वीज़ा देना है, 6.5 लाख का इसमें पूरा पैकेज सारा चीज़ें इंक्लूडेड है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो, अगर अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई कर सकते हैं, हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हम लोग पर्सनली डील कर रहे हैं, कोई भी एडवांस इसमें चार्जेस नहीं जा रहे। बस जो इनविटेशन लेटर वगैरह होता है 80 यूरो या 50 यूरो अलग अलग यूनिवर्सिटी का होता है, वो आपको खुद ही ऑनलाइन सारा चीज़ें दिख जाती है। एंड कॉलेज की फ़ीस जो होती है वो भी आपको ऑनलाइन पे करनी होती है, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है इसमें। तो बस आज के लिए इतना है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। Travel With Aayush Mehta पे ऐसे ही बने रहें। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। Bye bye, see you, take care, stay safe. और ऐसे ही वीडियोस आपके लिए स्टडी इन माल्टा या और भी कंट्रीज़ पे आती रहेंगी। अभी तो माल्टा के बताया, अब आगे और वीडियोस आएंगी। तो जय हिंद।